इस्राइल हमास युद्ध के बीच गाजा के रफा शहर में अब इस्राइली फौज और हमास के बीच आरपार की लड़ाई शुरू हो गई है अमेरिका के लाक मना करने के बावजूद इस्राइली पीम बेंजमीन नेतन्याहू ने रफा पर चड़ाई करने के लिए आईडियाफ को भीच दिया है और अब रफा में मौत का वो तांडव शुरू हो गया है जिसकी कलपना भी नहीं की जा सकती इस्राइली से ना रफा के हर कोने में गुसना चाहती है वहीं हमास उसे रफा के भीतर गुसने से रोक रहा है आईडियाफ का कहना है कि रफा में हमास की कम से कम चार बटालियनों ने पसेरा बना रखा है जिने उखार फेकने के बाद ही वो रफा से वापस लोटेगी लेकिन हमास की शैन निशाखा अलकासिम ब्रिगेट्स और अलकुद्स ब्रिगेट्स रफा के भीतर ही आईडियेफ की कबर खोदने में लगे हुए वुणान ओक साथाहीडव दाखाए है। अजर है। अजर है। और एक ऐसा ही हमला पूर्वी रफा में हुआ है यहाँ पर अलकासिम के लड़ाकों ने IDF के कुछ जवानों पर पहले नुशाना साधा और उसके बाद उन पर फाइरिंग कर दी IDF के यह जवान एक बिल्डिंग में पोजिशन लिये हुए थे और IDF के एक जवान नीचे कुछ खाने पीने की चीज़ें लेकर आगे की तरफ बढ़ता हुआ आता है और तब ही उन सैनिकों पर हमला हो जाता है इस वीडियो में अल-कासिम का एक लड़ाका जमीन के नीचे से IDF के एक टैंक पर रॉकेट लॉंचर से हमला कर देता है इसके बाद अल-जैतौन के अल-तकदीन एकसिस में अल-कुट्स बिगेट्स के लड़ाके IDF के सेर्ने बहानों पर बंबारी करते है इस दौरान IDF और अल-कुट्स की भीशड जंग होती है अल-कुट्स ने इस लड़ाई का एक वीडियो भी जारी किया है जिसमें IDF के कुछ टैंक नजर आते हैं जिन पर अल-कुट्स का लड़ाका एक खंडहर पड़ी इमारत में घुसकर रॉकेट लॉंचर दाग देता है और जैसे ही ये रॉकेट IDF के टैंक पर गिरता है वैसे ही बहुत बड़ा धमाका हो जाता है इसके बाद अल-कुट्स का एक लड़ाका IDF की तरफ दना दन रॉकेट दागता हुआ दिख रहा है और इस हमले के बाद हमास ने रफा के जवालिया कैम्प में इसराइली सैनिकों पर एक मिसाइल हमला कर देते हैं यहां पर एक द्रोन के जरीए IDF के जवानों पर मिसाइले और रॉकेट गिराए जाते है हमास ने इसका वीडियो भी जारी किया है वीडियो में साफ दिख रहा है कि कैसे एक ड्रोन उड़ते हुए IDF की पोजिशन पर मंड राता है और उसके बाद फिर वो IDF के जवानों और टाइपों के चिन्मिप करके उनके उपर रॉकेट और मिसाइले गिरा देता है और जैसे ही ये रॉकेट और मिसाइले IDF के उपर गिरते हैं वहाँ पर ताबड तोड बड़े धमाके होना शुरू हो जाते हैं